आज लेसन नंबर हम थ्री में करेंगे बिडिंग स्ट्रेटजी। बिडिंग स्ट्रेटजी क्या होती है कि जब आप ऐड लगाते हो तो उसमें ऑप्शन आते हैं, तो उसमें आपको अपनी कितनी पर पर व्यू पे आपको कितनी मनी देनी है उसके बारे में बताते हैं। ठीक है, तो वीडियो को आज के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको google ads पे जाना है। ठीक है, जैसे ही आप google ads पे क्लिक करोगे then get more customers with easy online advertisement पे जाना है। ठीक है, देन सिग्नेचर इन करना है, सॉरी सिग्नेचर इन करना है, साइन इन करना है। ठीक है, ये ओपन हो रहा है। इसके बाद आएगा, ये आ गया आपके सामने। देन आपको करना है प्लस कैंपेनिंग, न्यू कैंपेनिंग। ठीक है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। देन आप वीडियो पे क्लिक कीजिए, देन आप कंटिन्यू करिए। ठीक है, आपके सामने ये आएगा एक, देखिए। ठीक है, इसमें आपको दिखाते हैं बिडिंग स्ट्रेटेजी। ये आपकी बिडिंग स्ट्रेटेजी है। ठीक है, आपको आज आपको इसके पूरे बिडिंग स्ट्रेटजी के बारे में बताएंगे। बिडिंग स्ट्रेटजी में क्या क्या है। सबसे पहले आता है maximum C P V. C P V का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम सी पी वी, ओके, कि कॉस्ट पर व्यू, कितनी कॉस्ट गूगल का ऐड काटे कि आपको एक व्यू पे। ठीक है, आप मिनिमम से 20 से 30 रख सकते हो, 30 40 तक रख सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आप एक व्यू पे कितना देना चाहते हो। ठीक है, आप, आपने जैसे लगा लिया थर्टी टू फोर्टी पैसा एक व्यू पे मिले, देन तो गूगल क्या करेगा, आपका थर्टी टू फोर्टी पैसा ही एक व्यू पे काटेगा कि जब बंदा एक आपको आपकी जो ऐड है उसे देखेगा। ठीक है, देन वो इससे ऊपर नहीं काटेगा। ठीक है, ये लगाने का ये फ़ायदा होता है कि आप अपना बजट के हिसाब से लगा सकते हो। ठीक है, आप क्या होगा इससे कि आपने जैसे थर्टी टू फोर्टी पैसा लगा दिया पर व्यू, देन तो गूगल क्या करेगा, आपके थर्टी टू फोर्टी पैसा ही काटेगा। ठीक है, इसके बाद आ जाता है टारगेट सीपीएम, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, cost per thousand impression, cost per thousand impression, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आप कितने पैसे देना चाहते हो गूगल को, ठीक है। इसमें क्या होगा कि आप कितने पैसे देना चाहते हो कि गूगल आपसे कितने की आप ऐड लगाना चाहते हो। आपने जैसे हज़ार रुपये लगा दिया, गूगल एक टारगेट सेट कर देगा, वो आपका टारगेट पूरा भी हो सकता है नहीं भी हो सकता, बट गूगल आपका क्या करेगा, एक टारगेट बना देगा, इतने के ऐड में इतने का टारगेट कि इतने पर्सन के पास मैं आपकी जो वीडियो दिखाऊंगा, ठीक है। इससे तो आप टारगेट करके कि आपको कम से कम कितने बंदे देखने हैं उस हिसाब से आप बजट से अपने ऐड लगा सकते हो, ठीक है। Then उसके बाद क्या आता है, ठीक है, उसके बाद आता है व्यू व्यूएबल सीपीएम, ठीक है। उसके बाद आता है व्यूएबल सीपीएम। इसका मतलब क्या होता है कि जो आप गूगल है ना, वो आपके, आप चाहते हो कि गूगल आपके पैसे तब काटें जब कोई पर्सन आपकी वीडियो को क्लिक करके देखें। आ जाता है कि जैसे ऐसे होता है कि ऐड होती है, आ रही है जा रही है, आप चाहते हो कि जब तक गूगल उसको ना देखें, गूगल सॉरी, जब तक पर्सन उसको ना देखें तो आप कोई भी चार्ज नहीं कटवाना चाहते। Then आप इसे व्यूएबल सीपीएम लगा सकते हो। इससे क्या होगा, आपका फ़ायदा है कि जब भी पर्सन आपकी वीडियो को, जो भी आपने ऐड में वीडियो टाइप लगाई है उसको देखेगा, जब भी आपके गूगल आपसे पैसे अर्न करेगा। इससे क्या फ़ायदा होता है कि ऐसे ads में आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा कि बंदे ने देखी। इससे व्यूएबल सीपीएम से क्या होगा कि वो थाउजेंड परसेंट को जो भी उन्होंने सीपीएम की cost per thousand cost per thousand impression पे या जो भी उनको दिखाएगा। इससे क्या होगा आपका फ़ायदा कि आपकी वीडियो ऐसे नहीं जाएगी, आपकी वीडियो को जब तक बंदा वॉच नहीं करेगा जब तक गूगल आपसे पैसे अर्न नहीं करेगा, ठीक है। क्योंकि ऊपर वाला था टारगेट सीपीएम, आपने टारगेट लगा दिया कि मेरा थाउजेंड परसेंट को ऐड दिखनी चाहिए, उस हिसाब से गूगल आपको आपकी जितना भी बजट बनेगा वो आपको बता देगा टारगेट में, ठीक है। और व्यूअर में क्या होगा कि कोई बजट कोई टारगेट नहीं है, जितने पर्सन को आप वीडियो दिखाना चाहते हो जो आपकी वीडियो को देखेगा उससे आपकी जो है कट होंगे पैसे, ठीक है। उसके बाद आ जाता है टारगेट सीपीए। सीपीए का मतलब क्या होता है कि कॉस्ट पर एक्विजिशन, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपकी जो सेल है, लीड है, ठीक है, सेल होगी, लीड होगी, जब आप चाहते हो कि आप टारगेट लगा दो कि गूगल मेरी इतने से इतनी सेल कर दे, इतनी लीड कर दे, मैं गूगल को इतना परसेंट मैं गूगल को दूंगा उसका सेल का, देन ठीक है, तो आप इसमें भी लगा सकते हो कि इससे क्या होगा कि आपने जैसे हज़ार रुपये का कोई आपका प्रोडक्ट है, आपने बोला कि three hundred thirty percent Google ले लें, सेवेंटी परसेंट मैं ले लूँ, मतलब सेवन हंड्रेड आप ले लो, थर्टी थ्री हंड्रेड गूगल ले लो। आप गूगल को एक बता सकते हो कि जब मेरी सेल होगी तो देन आप उस पर अपने जो है क्या कहते हैं अपने वो जो है ब-, जितने भी आके आप सेल करते हो उसमें आप अपने पैसे काट सकते हो, ठीक है। इससे क्या होगा कि जैसे आपका प्रोडक्ट हज़ार रुपये का है, तीन सौ रुपये गूगल काट लेगा, सेवन हंड्रेड आपको मिल जाएंगे। इससे क्या फ़ायदा होगा कि आपकी सेल बढ़ेगी, ठीक है। जैसे हम फ्रेंचाइजी होती हैं ये सिस्टम करते हैं, इसमें क्या होता है कि हम फ्रेंचाइजियों को अपना प्रोडक्ट बताते हैं, ठीक है। जैसे आपने गूगल को अपना प्रोडक्ट बता दिया, गूगल आगे उसको लोगों को दिखाएगा, जैसे फ्रेंचाइजी आगे लोगों को बताती है। देन क्या होगा कि जैसे गूगल सेल करेगा तो उसको वहाँ से प्रॉफिट मिलेगा। वैसे ही होता है कि फ्रेंचाइजी में भी कि प्रॉफिट मिलता है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि अगर आप आगे बता रहे हो, ठीक है, अगर आप आगे प्रोडक्ट को बता रहे हो तो आपका प्रोडक्ट बिकेगा, ठीक है। गूगल भी ऐसे करता है कि आपके जो प्रोडक्ट हैं वो लोगों को दिखाता है। इसमें आप क्या करते हो, टारगेट लगा सकते हो, ठीक है, कि इतने पर्सन को दिखाना है, इतने का मेरे पास, अ, जो है मेरी सेल होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आ जाता है मैक्सिमाइज कन्वर्जन, कन्वर्जेंस, ठीक है। मैक्सिमाइज कन्वर्जेंस में क्या होता है, इसमें भी सेल और लीड होती है कि मैक्सिमम, मैक्सिमम गूगल कितने से कितने कन्वर्जन कर सकता है, ठीक है ना, गूगल कितनी सेल कितनी लीड कर सकता है। इसमें क्या होता है कि आपके जो पैसे हैं वो गूगल डिसाइड करेगा, ठीक है ना। जो आप प्रोडक्ट होगा उस पर गूगल कितने लेगा वो गूगल डिसाइड करेगा, आप नहीं करोगे इसमें, इसमें गूगल डिसाइड करेगा, ठीक है, कि वो आपके थाउजेंड रुपये का अगर कोई प्रोडक्ट है कितने पैसे उसमें से काटेगा, ये गूगल के ऊपर है कि गूगल आपसे कितना अर्न करेगा, इसमें आप कुछ नहीं करते। बट टारगेट सीपीए में आप कर सकते हो कि इतने पे इतना जो भी है बजट, ठीक है। देखो मैं कहता हूँ कि सबसे बढ़िया जो ऐड है यहाँ पे सबसे बढ़िया वो है व्यूएबल सीपीएम। इसमें क्या होगा कि पर्सन जब आपकी ऐड देखेगा जब ही आपको कन्वर्जन आएगा, ठीक है, जब ही और आपके मनी कटेगी। इससे क्या फ़ायदा होगा आपको कि आपके जो व्यूज़ हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा देखे जाएंगे, आपका प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा सेल होने के चांसेस हैं। क्योंकि अगर कोई पर्सन देख रहा है, एक सौ पर्सन उस वीडियो को देख रहे हैं, एक तो उनमें से लेगा उस प्रोडक्ट को, ठीक है, थाउजेंड ने देख लिया, दस परसेंट तो उसमें से उस प्रोडक्ट को लेंगे। अगर फॉर एग्जांपल आपकी सौ रुपये की ऐड है, आपका सौ रुपये का ही प्रोडक्ट है, आपने सौ रुपये की ऐड लगाई है, ठीक है, दस बंदों ने उसे देख लिया, ठीक है, कम से कम सौ इंटू सौ हज़ार पे आप नाइन हंड्रेड का प्रॉफिट तो उसमें से आपको मिलेगा ना। यही होता है कि अगर पर्सन देख रहा है तो इसमें यही फ़ायदा है कि आपकी जब वीडियो देखेगा वो, जो भी आपकी ऐड देखेगा, जब उस पर क्लिक करेगा और ऐड देखेगा, देन ही गूगल आपसे जो है कि पैसे कट करेगा, ऐसे नहीं करेगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ इनबॉक्स में मैसेज ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। Thank you so much.